प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएम सूरज पोर्टल का किया शुभारंभ। कहा, विकसित भारत का लक्ष्य वंचित वर्गों के विकास के बिना नहीं किया जा सकता हासिल। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने विभिन्न विभागों के वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक की अध्यक्षता की। उन्होंने कहा कि पहले की गई सीएम घोषणाओं को तय समय में किया जाएगा पूरा। प्रदेश के मुख्यमंत्री ने वित्तीय सहायता तीन व चार स्टेट कैंसर रोगी पोर्टल का किया शुभारंभ। उन्होंने कैंसर और पचपन अन्य दुर्लभ बीमारियों से पीड़ित लोगों को वित्तीय मदद के लिए दो नई योजनाओं भी ऑनलाइन की शुरू। और भारतीय जनता पार्टी की ओर से आगामी लोकसभा चुनाव के लिए बहत्तर प्रत्याशियों की दूसरी सूची जारी। पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल को करनाल से बताया गया प्रत्याशी। नमस्कार, मैं गीतू गुलाटी, अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल प्रधानमंत्री सामाजिक उत्थान और रोजगार आधारित जन कल्याण पीएम सूरज राष्ट्रीय पोर्टल लॉन्च किया और वंचित समुदायों के एक लाख उद्यमियों के लिए ऋण सहायता को मंजूरी दी। प्रधानमंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से अनुसूचित जाति, पिछड़ा वर्ग और स्वच्छता कर्मियों सहित वंचित वर्गों के विभिन्न सरकारी योजनाओं के लाभार्थियों के साथ बातचीत भी की। इस कार्यक्रम में देश भर के 470 से अधिक जिलों से वंचित समूहों के विभिन्न सरकारी योजनाओं के लगभग तीन लाख लाभार्थियों ने हिस्सा लिया। प्रधानमंत्री ने national action for mechanised sanitation ecosystem Namaste योजना के तहत सीवर और सेप्टिक टैंक श्रमिकों को आयुष्मान स्वास्थ्य कार्ड और पीपीई किट वितरित की।
जैसे ही बटन दबाया वैसे ही सीधे गरीबों के बैंक खातों में 720 करोड़ रुपए की सहायता राशि पहुंच गई। इससे वंचित वर्ग के एक लाख उद्यमियों को फायदा पहुंचा, जो समाज के सबसे कमजोर तबके की नुमाइंदगी करते हैं। पीएम मोदी ने कहा कि आज दलित, पिछड़े और वंचित समाज के कल्याण की दिशा में देश एक और बड़े अवसर का साक्षी बन रहा है। उन्होंने कांग्रेस पर दलित, वंचित, पिछड़ा और आदिवासी समाज को पीछे रखने का आरोप लगाया और कहा कि ये वर्ग आगे आ जाता तो इनकी परिवारवादी राजनीति बंद हो जाती।
मोदी जब दलित वंचित समाज की सेवा के लिए कुछ भी करता है तो इंडी गठबंधन वाले लोग सबसे ज्यादा चिढ़ जाते हैं। कांग्रेस वाले कभी नहीं चाहते कि दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों का जीवन आसान बने। वो तो आपको बस तरसा कर ही रखना चाहते हैं। आप किसी भी योजना को देखिए, इन्होंने आपके लिए शौचालय बनवाने का मजाक उड़वाया।
इन्होंने जनधन योजना और उज्ज्वला योजना का विरोध किया। जहां राज्यों में इनकी सरकारें हैं, कई योजनाओं को इन्होंने आज तक लागू नहीं होने दिया। ये जानते हैं कि दलित, वंचित, पिछड़ा, ये सारे समाज और वहां के युवा अगर आगे आएंगे तो इनकी परिवारवादी राजनीति की दुकान बंद हो जाएगी।
प्रधानमंत्री ने कांग्रेस पर वंचित वर्ग के लोगों को उनके भाग्य के भरोसे छोड़ने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस की सरकारों ने वंचित वर्ग के लोगों के महत्व को कभी नहीं समझा।
कांग्रेस की सरकारों ने देश के विकास में वंचित वर्ग के महत्व को कभी समझा ही नहीं था, उनको परवाह ही नहीं थी। इन लोगों को कांग्रेस ने हमेशा सुविधाओं से वंचित रखा। देश के करोड़ों लोगों को उनके भाग्य के भरोसे छोड़ दिया गया। और दुर्भाग्य देखिए, ऐसा एक माहौल बन गया कि भाई ये योजनाएं, ये लाभ, ये जीवन तो उनके लिए है, हमारे लिए तो नहीं, हमें तो ऐसे ही मुसीबतों में जीना है। ये मानसिकता बन गई और इसके कारण सरकारों के खिलाफ शिकायत भी नहीं रही। मैंने उस मानसिक दीवार को तोड़ दिया है। अगर आज अच्छे घरों में गैस का चूल्हा होगा तो वंचित के घरे में भी गैस का चूल्हा होगा। अगर अच्छे अच्छे परिवारों के बैंक के खाते होंगे तो गरीब का, दलित का, पिछड़ों का, आदिवासी का, उसका भी बैंक खाता होगा।
प्रदेश के मुख्यमंत्री नायब सिंह ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सोच है कि वर्ष दो तक भारत को विश्व का विकसित राष्ट्र बनना है। इसी लक्ष्य को पूरा करने और देश के हर जरूरतमंद व्यक्ति तक केंद्र व राज्य सरकार की जनहितैषी नीतियों को पहुंचाने के लिए प्रदेश सरकार तत्पर है। वंचित समाज की महिलाओं व पुरुषों के आर्थिक उत्थान के लिए प्रधानमंत्री सामाजिक उत्थान एवं रोजगार आधारित जन कल्याण पीएम सूरज पोर्टल कारगर साबित होगा। वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल सूरज पोर्टल का लोकार्पण किया। मुख्यमंत्री नायब सिंह ने कल नमस्ते मित्र योजना के तहत हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण पंचकुला के सिवरमैन गुरजीत सिंह, जगदीप सिंह, सेंटी, राजेश कुमार और जसविंदर को नमस्ते आईडी और आयुष्मान कार्ड सौंपकर बधाई दी। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश सरकार का प्रयास है कि वंचित समाज के महिला और पुरुष स्वरोजगार अपनाकर आत्मनिर्भर बने। इसके लिए वे सूरज पोर्टल पर आवेदन कर ऋण प्राप्त करें। मुख्यमंत्री ने इस दौरान सरकार की योजनाओं का लाभ लेकर स्वरोजगार से आर्थिक तौर पर समृद्ध बने महिलाओं और पुरुषों के अनुभव की साझा दिए। एक महिला ने मुख्यमंत्री को बताया कि आर्थिक तंगी की वजह से पहले उसे परिवार का पोषण करने में दिक्कत हो रही थी, फिर उसने सरकार की योजना के माध्यम से ऋण लेकर बुटीक का काम शुरू किया, जिससे न सिर्फ वह अपने परिवार का पोषण करने में अच्छे से सफल हुई, बल्कि कई अन्य युवताओं को भी रोजगार दिया। मुख्यमंत्री ने स्वरोजगार अपनाकर खुशहाली के पथ पर चलने वाली महिलाओं व पुरुषों की प्रशंसा की और अन्य लोगों से भी उनसे प्रेरणा लेने का आह्वान किया। हरियाणा विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने पंचकुला में प्रधानमंत्री सामाजिक उत्थान एवं रोजगार आधारित जन कल्याण पीएम सूरज पोर्टल के लॉन्च अवसर पर आयोजित जिला स्तरीय समारोह में मुख्य अतिथि के तौर पर शिरकत की। कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संबोधन का लाइव प्रसारण किया गया। ज्ञानचंद गुप्ता ने राष्ट्रीय अनुसूचित जाति वित्त एवं विकास निगम लिमिटेड व राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी वित्त एवं विकास निगम के लाभार्थियों को लोन स्वीकृति पत्र और नमस्ते योजना के तहत सीवर सफाई कर्मियों को आयुष्मान कार्ड वितरित किए। इस अवसर पर महापौर कुलभूषण गोयल और बीजेपी जिला अध्यक्ष दीपक शर्मा, एसडीएम पंचकुला गौरव चौहान सहित कई पदाधिकारी व अन्य उपस्थित रहे। ज्ञानचंद गुप्ता ने कहा कि पीएम सूरज पोर्टल के द्वारा उभरते उद्यमियों को एक वेब सेवा माध्यम से निर्बाध ऋण सहायता प्रदान करने की शुरुआत की गई है। केंद्र और राज्य सरकार ने समाज के गरीब और वंचित वर्गों के लोगों के उत्थान के लिए अनेक योजनाएं लागू की हैं, ताकि वे समाज की मुख्य धारा में शामिल होकर देश प्रदेश के नव निर्माण में अपना योगदान दे सकें। उन्होंने कहा कि महिलाओं और युवाओं पर विशेष ध्यान देने के साथ साथ गरीब और वंचित वर्ग के लोगों को रियायती ऋण प्रदान करके सरकार इन समुदायों के भीतर आर्थिक सशक्तिकरण और उद्यमिता को बढ़ावा दे रही है।
और उसके कारण जो गरीब आदमी घर में ही बिना इलाज करके वो कई बार तो मौत हो जाती थी। लेकिन जब से प्रधानमंत्री जी की आयुष्मान कार्ड की योजना आई है, हर गरीब परिवार को उसका लाभ मिला है। इसके अलावा जो हमारे नए नए स्टार्टअप्स देश के अंदर विभिन्न युवाओं ने अलग अलग प्रकार के स्टार्टअप शुरू किए हैं।
उन्होंने प्रदेश के नए मुख्यमंत्री के बारे में एक प्रश्न के उत्तर में कहा कि भाजपा ही एक ऐसी पार्टी है जिसमें सामान्य कार्यकर्ता शीर्ष नेतृत्व पर पहुंच सकता है। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी कई मुख्य पदों पर आसीन रहे हैं और पार्टी की सोच के युवाओं व अन्य पिछड़ा वर्ग को बढ़ावा दिया जाए, ये उसी का स्वरूप है।
भारतीय जनता पार्टी ही एक ऐसी पार्टी है जिस पार्टी के अंदर एक छोटे से छोटा एक सामान्य कार्यकर्ता वो पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष भी बन सकता है और वो पार्टी का मुख्यमंत्री भी बन सकता है। ये केवल भारतीय जनता पार्टी के अंदर है। नायब सिंह सैनी जी पिछले 20-25 वर्ष से पार्टी की सेवा के अंदर लगे हुए हैं, विभिन्न पदों के ऊपर उन्होंने काम किया है, विधायक रहे हैं, मंत्री रहे हैं, सांसद रहे हैं, पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं और आज उनको जो मुख्यमंत्री की जिम्मेवारी दी गई है, मैं समझता हूं कि पार्टी की एक ये सोच कि युवाओं को, जो अदर बैकवर्ड क्लासेस हैं, उनको आगे बढ़ाया जाए।
इस अवसर पर लाभार्थी रेखा, सुनीता देवी अन्य ने महिला समृद्धि योजना के तहत ऋण लेकर आत्मनिर्भर बनने के बारे में अपने अनुभव साझे किए और आयुष्मान कार्ड के लाभार्थियों ने भी सरकार की सराहना की।
लोन लिया है और मैं काम करती हूँ बुटीक का। तो मैंने, मैं आप, मैं अपने आप पर आत्मनिर्भर हूँ और मैंने कई अपनी बहनों को भी आत्मनिर्भर किया है। तो हमने अपने बच्चों और घर का खर्च करने के लिए ये काम किया है।
महिला समृद्धि योजना से लोन एक लाख रुपया का लोन लिया था, जो कि मैंने अपने गांव में दुकान खोली थी कॉस्मेटिक की। उसमें महिलाएं जो पुरुष की दुकान पर जाना पसंद नहीं करती थी और मैंने सारे प्रकार की मतलब सामान जो लेडीज़ के सामान हैं वो रख रखे हैं अपनी दुकान पर, वो सब मेरे से लेती हैं और उससे जिससे मेरा भी गुजारा ठीक हो रहा है और मेरे बच्चे भी ठीक आगे पढ़ाई कोर्स कर रहे हैं।
हरियाणा के नए मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने आज राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से नई दिल्ली में शिष्टाचार मुलाकात की। राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने उन्हें बधाई दी। मुख्यमंत्री ने बताया कि प्रधानमंत्री ने कहा है कि सबको साथ लेकर मजबूती से हरियाणा को आगे ले जाना है और पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल के नेतृत्व में जो हरियाणा की छवि बनी है उन सब बातों को आगे ले जाना है। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि प्रदेश सरकार द्वारा चालू की गई कल्याणकारी योजनाओं को लगातार जारी रखा जाएगा और कार्य में पूरी पारदर्शिता बरती जाएगी। मुख्यमंत्री ने कल चंडीगढ़ में विभिन्न विभागों के वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक की अध्यक्षता की। उन्होंने इस अवसर पर कहा कि पहले की गई सीएम घोषणाओं को तय समय में पूरा किया जाएगा। इसके साथ ही जन संवाद एवं सीएम विंडो पर आई शिकायतों का प्राथमिकता से समाधान भी हो। उन्होंने अधिकारियों को पूरी ईमानदारी से कार्य करने की सलाह देते हुए कहा कि वे विभिन्न योजनाओं और परियोजनाओं को पूरा करवाने में पूरी तरह से पारदर्शिता बरतें। मुख्यमंत्री नायब सिंह ने कहा है कि सरकार द्वारा दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय परिवार सुरक्षा योजना क्रियान्वित की जा रही है। इस योजना के तहत एक दशमलव आठ लाख रुपए से कम आय वाले परिवारों के सदस्य की आकस्मिक मृत्यु हो जाने पर एक लाख से पांच लाख रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। मुख्यमंत्री ने कल दयालु स्कीम के तहत राज्य के बाईस सौ परिवारों को एक सौ आठ करोड़ रुपए की राशि जारी की।
इस अवसर पर मंत्री जेपी दलाल भी मौजूद रहे। मुख्यमंत्री ने कहा कि किसी गरीब परिवार के 6 वर्ष से 60 वर्ष तक की आयु के सदस्य की अचानक दुर्घटना होने पर मृत्यु या 70% दिव्यांग हो जाने पर सहायता प्रदान की जाती है। इसमें 6 से 12 वर्ष आयु तक 1 लाख रुपए, 12 से 18 वर्ष आयु तक 2 लाख रुपए, 18 से 25 वर्ष आयु तक 3 लाख रुपए, 25 वर्ष से 45 वर्ष आयु तक के 5 लाख रुपए और 45 से 60 वर्ष आयु तक 3 लाख रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। इस लाभ में 18 से 40 वर्ष आयु वर्ग में प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के तहत मिलने वाली 2 लाख रुपए की राशि भी शामिल है। मुख्यमंत्री ने कहा कि इस योजना के तहत अब तक 4,327 लाभपात्रों के बैंक खातों में एक सौ छियासठ करोड़ तेईस लाख रुपए की राशि सीधे डाली गई है। नायब सिंह ने कहा कि वर्तमान रबी फसल में ओलावृष्टि से हुए फसली नुकसान के लिए ई क्षतिपूर्ति पोर्टल 15 मार्च तक खोला गया है। किसान ओलावृष्टि से हुई फसली नुकसान को पोर्टल पर अपलोड कर सकते हैं।
2023 जो खरीफ की फसल है उसके खराबे का, जो नरमा की फसल है, कॉटन की फसल, उसके खराबे का, चाहे वो गुलाबी सुंडी से हुआ है या अन्य कोई प्राकृतिक उसके ऊपर आपदा आई है, उसके कारण से जो उसका खराबा हुआ था, लगभग आज सतासी करोड़ पचानवे लाख रुपए का आज मुआवजा उन तक पहुंचा है। और क्योंकि सरकार लगातार ये पोर्टल जिसके ऊपर अगर किसान की फसल खराब होती है वो अभी भी खुला है। हम परमपिता परमात्मा से ये प्रार्थना भी करते हैं कि हमारे जो किसान हैं वो कुशल रहें, किसी प्रकार की उनके ऊपर प्राकृतिक आपदा ना आए और अगर कोई इस प्रकार की दिक्कत परेशानी आती है तो सरकार पूर्ण रूप से किसान के साथ खड़ी है।
मुख्यमंत्री नायब सिंह ने कहा कि सरकार सभी नागरिकों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए संकल्पबद्ध है। इस दिशा में समाज के कमजोर वर्गों को सामाजिक सुरक्षा पेंशन के अलावा चिकित्सा सुरक्षा भी प्रदान की जा रही है। मुख्यमंत्री ने वित्तीय सहायता 3 व 4 स्टेज कैंसर रोगी पोर्टल का शुभारंभ भी किया। उन्होंने कैंसर एवं 55 अन्य दुर्लभ बीमारियों से पीड़ित लोगों को वित्तीय मदद के लिए 2 नई योजनाओं का ऑनलाइन शुभारंभ भी किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि अब कैंसर की 3 व 4 स्टेज के रोगियों को भी प्रतिमाह 3000 रुपए की आर्थिक सहायता मिलेगी। कैंसर और 55 अन्य बीमारियों से ग्रस्त व्यक्ति सरल पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन करके लाभ उठा सकते हैं।
एक लिस्ट है पूरी की पूरी, ऐसे जो पीड़ित व्यक्ति हैं, किसी को कोई बीमारी जो हो जाती है उनको उस पोर्टल के ऊपर रजिस्ट्रेशन करेंगे और उनको जिस प्रकार से बुढ़ापा पेंशन समान भत्ता दिया जाता है तीन हज़ार रुपये, उस तरीके के ऊपर का उनको ये पेंशन लग करके उनको लाभ पहुंचाने का काम भी ये आज इस पोर्टल के माध्यम से होगा। जो अगर कोई रजिस्ट्रेशन करेगा इस प्रकार का, क्योंकि उसको डॉक्टर वेरीफाई करते हैं, एक टीम बनी हुई है कि इसको कोई कैंसर या अन्य कोई डिजीज़ जो बीमारी है जिसके कारण वो पीड़ित है।
हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि पारदर्शिता के मामले में हरियाणा की बीजेपी सरकार ने गत साढ़े नौ वर्षों के कार्यकाल में अनेक पहलें की हैं, जिससे जनता लाभान्वित हुई है। उन्होंने कहा कि हमने सत्ता को भोगने की बजाय सत्ता को सेवा का माध्यम बनाया और तकनीक का सहारा लेते हुए व्यक्ति की बजाय सिस्टम को महत्व दिया। वह अंत्योदय के संकल्प के साथ आखिरी सांस तक हरियाणा की जनता की सेवा करता रहूंगा। पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कल हरियाणा विधानसभा के विशेष सत्र के दौरान सदन के सभी सदस्यों का आभार प्रकट करते हुए कहा कि उन्हें सदन का नेतृत्व करने का मौका लगभग साढ़े नौ साल पहले मिला था, लेकिन पहली बार जब वे मुख्यमंत्री बने थे तो उस समय विपक्ष के लोग कहते थे कि बतौर मुख्यमंत्री उन्हें कोई अनुभव नहीं है। इस विषय को लेकर वे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की तो प्रधानमंत्री ने कहा कि आप तो विधायक बनकर मुख्यमंत्री बने हैं, जबकि वे बिना विधायक मुख्यमंत्री बने थे, जिस प्रकार आज नायब सिंह मुख्यमंत्री बने हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि कुछ बातें तो जनता सिखा देगी, कुछ विधानसभा में विपक्ष के सदस्य सिखा देंगे। उन्होंने सदन के सभी सदस्यों का आभार व्यक्त करते हुए कहा कि मैं आपका आभारी हूं कि सबने मुझे तराशने का काम किया और मुझे इस स्तर पर लेकर आए। मैंने हमेशा हरियाणा की जनता की सेवा की है और को ही सर्वोपरि रखा है और हरियाणा एक हरियाणवी एक के मूल मंत्र पर चलते हुए तकनीक के सहारे सिस्टम में सुधार करते हुए नागरिकों को लाभ दिया है।
पिछले साढ़े नौ वर्ष में मैं ये मान के चलता हूं कि सभी सदस्यों ने, चाहे वो सत्ता पक्ष के हों विपक्ष के हों, मुझे तराशने का जो काम किया, मुझे इस लेवल पर लेकर के आए, मैं सबका बहुत बहुत आभारी हूं, बहुत बहुत धन्यवाद हूं। सदन में बहुत ऐसे उतार चढ़ाव भी आए। मैं एक महान सदन के सामने घोषणा करता हूं कि मैं आज करनाल विधानसभा से त्याग पत्र देता हूं। तो आज से, आज से, आज से करनाल की विधानसभा की देखरेख हमारे नए नेता, हमारे मुख्यमंत्री जी, उसकी देखरेख करें और मेरे जिम्मे संगठन की ओर से जो कार्य लगेगा उस कार्य करूंगा।
भारतीय जनता पार्टी ने आगामी लोकसभा चुनाव के लिए बहत्तर उम्मीदवारों की दूसरी सूची जारी कर दी है। इस सूची में महाराष्ट्र और कर्नाटक की बीस बीस सीटों, हरियाणा और तेलंगाना की छह छह, गुजरात की सात, मध्य प्रदेश की पांच, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड की दो दो और त्रिपुरा तथा दादरा और नागर हवेली की एक एक सीट के लिए उम्मीदवारों के नाम शामिल हैं। हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल को करनाल, केंद्रीय मंत्री कृष्णपाल गुर्जर को फरीदाबाद, अंबाला से बंतो कटारिया, सिरसा से अशोक तंवर, भिवानी महेंद्रगढ़ से चौधरी धर्मवीर सिंह और राव इंद्रजीत सिंह यादव को गुड़गांव सीट से चुनाव मैदान में उतारा गया है। वहीं केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर, नितिन गडकरी नागपुर, पीयूष गोयल उत्तरी मुंबई और डॉक्टर भारती प्रवीण पवार महाराष्ट्र की दिंडोरी सीट से चुनाव लड़ेंगी। पार्टी ने उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत को हरिद्वार और कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री बसवराज आर बोम्मई को हावेरी सीट से उम्मीदवार बनाया है।
पार्टी ने दिल्ली से बाकी दो सीटों के लिए उम्मीदवारों की भी घोषणा कर दी है। हर्ष मल्होत्रा को पूर्व दिल्ली और योगेंद्र चंदोलिया को उत्तर पश्चिम दिल्ली से चुनाव मैदान में उतारा गया है। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा की अध्यक्षता में केंद्रीय चुनाव समिति ने उम्मीदवारों के नामों को अंतिम रूप दिया है। सीएए लागू किए जाने का देश के विभिन्न क्षेत्रों में जोरदार स्वागत किया जा रहा है। हरियाणा के यमुनानगर में पाकिस्तान से आए लोगों ने इसका स्वागत करते हुए प्रधानमंत्री का धन्यवाद किया। यमुनानगर के विभिन्न इलाकों में ऐसे सैकड़ों परिवार हैं जो वर्षों से पाकिस्तान से यहां आकर बसे हुए हैं, लेकिन उनके पास यहां की नागरिकता नहीं है। अब उन्हें आसानी से भारत की नागरिकता उपलब्ध हो जाएगी। इन लोगों ने केंद्र सरकार की इस योजना का स्वागत करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का धन्यवाद किया है।
ये जो कानून पास हुआ हमारे पाकिस्तानी बिरादरी के लिए बहुत ही आसान हो गया है पाकिस्तान से यहाँ आने में भी, और पाकिस्तानी यहाँ रह रहे हैं उनको नागरिकता लेने में बहुत आसानी होगी। हम बधाई देते हैं अपने देशवासियों को जो पाकिस्तान से भी हैं, और मैं नरेंद्र मोदी जी का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ जिन्होंने हमारे लोगों का हौसला बढ़ाया है और ताकि हम आके आसानी से यहाँ नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं।
जो हमारे ये कानून जो पास कर दिया, इसका मैं बहुत आभारी हूँ। बीजेपी सरकार ने बहुत अच्छा करा। हमारे जो पाकिस्तान से लोग आए हुए हैं यहाँ, वो बेचारे बड़े परेशान है, वीज़े के लिए बड़ी दिक्कत हो रहा है, लेकिन अब इतना आसानी हो गया कि सबको सिटीजनशिप मिल जाएगा। इस बात का मैं बीजेपी सरकार से बहुत आभारी हूँ।
शाह जी का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं जिन्होंने कानून पास करके हम सभी को एक मतलब नया जीने की राह दिखाई है। और मैं मोदी सरकार का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं जिन्होंने बहुत ऐतिहासिक फैसले लेके, यानी कि तीन तलाक का मुद्दा हो, चाहे श्री राम मंदिर बनाने का मुद्दा हो, चाहे सी कानून का मुद्दा हो, इन्होंने बहुत अच्छे कार्य किए हैं। और सब देशवासी और प्रदेशवासी और ख़ासकर विदेश में रहने वाले लोग भी इंडिया की, अपने देश हिंदुस्तान की तरफ देख रहे हैं।
हमारी ख्वाहिश है बस भगवान कृपा करे जो हमें हमें मतलब जो नागरिकता मिल जाए बस।
नागरिकता मिल जाए।
मेरा पहला वोट देश के लिए कार्यक्रम के अंतर्गत अंबाला के खिलाड़ी युवाओं को मतदान के लिए जागरूक कर रहे हैं। अंबाला के रहने वाले जिम्नास्टिक अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी योगेश्वर का कहना है कि वह भी आने वाले चुनाव को लेकर काफी उत्साहित हैं। वह भी पहली बार अपने मत का प्रयोग करेंगे। उन्होंने और लोगों से भी अपील करते हुए कहा कि वह भी अपने मत का अवश्य प्रयोग करें और देश को उन्नति की ओर लेकर जाएं। वहीं अन्य खिलाड़ियों ने बताया कि वह इस बार मतदान में अपने मत का प्रयोग करेंगे।
लोगों को वोट वोट देने के लिए उनको भाग लेना चाहिए और हमको ऐसी सरकार चाहिए जो हमारे भविष्य के लिए और यहाँ पर फैसिलिटी बढ़िया होनी चाहिए। मैं आपसे भी अपील करता हूँ कि आपको मतदान ज़रूर करें।
अभी अपकमिंग होने वाले लोकसभा और विधानसभा के चुनाव में मैं भी अपना मतदान दे रहा हूँ। मेरी आप लोग से भी विनती है कि आप लोग भी अपना कीमती वोट देकर देश को तरक्की की तरफ लेकर जाएं।
मैं बहुत उत्साहित हूँ लोकसभा मतदान देने के लिए और आप भी वोट देके उनको देश को तरक्की की तरफ ले। मैं ऐसे व्यक्ति को वोट दूंगा जो देश को तरक्की की तरफ ले जाए।
मुझे जिम्नास्टिक में बहुत इंटरेस्ट है और मैं चाहता हूँ कि जो आने वाले चुनाव है उसको लेकर मैं बहुत खुश हूँ और मैं फर्स्ट टाइम वोट दे रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि मेरी सरकार ऐसी सरकार आए जो स्पोर्ट्स को ऊपर ले जाए ताकि हम आने वाले प्लेयर हमारे देश का नाम रोशन करें। इसी को लेकर मैं कहना चाहता हूँ सारे वोट दे, सरकार ऐसी बनाए जो कि प्लेयर और सबको खुश रखे।
रेवाड़ी जिले के बावल कस्बा के राजकीय महाविद्यालय के विद्यार्थियों में लोकसभा चुनाव को लेकर काफी उत्साह है। पहली बार मतदान करने वाले युवा मतदान काफी उत्साहित हैं। वहीं कक्षाओं में भी युवाओं को मतदान के प्रति जागरूक किया जा रहा है। युवाओं को जागरूक करने के लिए मेरा पहला वोट देश के लिए अभियान तेजी से चल रहा है। इस अभियान में युवा भी रुचि दिखा रहे हैं। युवाओं का कहना है कि जो व्यक्ति देश के विकास की बात कहेगा हम उसे ही वोट देंगे। उन्होंने कहा वे बड़े उत्साहित हैं जो इस लोकसभा चुनाव में अपने मत का प्रयोग करेंगे।
मेरी उम्र अट्ठारह साल हो चुकी है। मेरी पहली बार वोट बना है। मुझे बहुत खुशी है। वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव में पहली बार वोट डालूँगा। मैं ऐसी पार्टी को पक्ष में मतदान करूँगा जो देश के विकास और लाभदायक रहे।
मेरी उम्र अठारह साल हो चुकी है। मेरा पहली बार वोट बना है। मुझे बहुत खुशी है। वर्ष दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में मैं पहली बार वोट डालूँगी। मैं ऐसी पार्टी के पक्ष में मतदान करूँगी जो देश के विकास में लाभदायक रहे।
मेरा वोट पहली बार बना है और मैं वोट उसे ही दूँगा जो देश का विकास करे और देश को प्रगति करे।
मेरी वोट पहली बार बनी है और मैं वोट उसी को दूँगा जो देश का विकास करे और जो देश को प्रगति की राह पर ले जाए।
ब्रह्मकुमारी केंद्र कुरुक्षेत्र में आज एक सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें रशिया, यूक्रेन, क्रीमिया आदि देशों से आए कलाकारों ने भारतीय संस्कृति और कला का प्रदर्शन किया। मंच पर कला की प्रस्तुति देने वाले इन कलाकारों ने वसुधैव कुटुंबकम और स्वर्णिम भविष्य का मंत्र दिया। सेंट पिट्सबर्ग से आए अलेक्जेंडर साशा ने हिंदी में बात करते हुए कहा कि दुनिया में भारत के अध्यात्म की गूंज है और उन्हें इसका प्रचार प्रसार करते हुए बड़ी खुशी की अनुभूति होती है। इसी के साथ उन्होंने कहा कि धर्मनगरी कुरुक्षेत्र में आकर उन्हें बहुत अच्छा लग रहा है और वे यहाँ बार बार आना चाहते हैं। सांस्कृतिक कार्यक्रमों की प्रस्तुति देने वाली कलाकार माशा और आन्या ने हिंदी गीत गाते हुए कहा कि उन्होंने भारतीय शास्त्रीय संगीत सीखा है और भारतीय संगीत से उन्हें बहुत लगाव है। रूस से आई राजयोगिनी बहन संतोष ने कहा कि दुनिया में भारतीय संस्कृति, अध्यात्म और योग की स्वीकार्यता बड़ी है।
तो ये मेरा पहली बार कुरुक्षेत्र का आना है और मैं मुझे मालूम है कि ये जगह, ये स्थान, ये शहर बहुत नामी गिरामी है। तो इसलिए मेरा भी मेरी इच्छा थी कि यहाँ ज़रूर आना है। तो मैं बहुत खुश हूँ कि ये मौका मिला अभी यहाँ आने का और आप सबसे मिलने का।
परमात्मा से ए मेरी आत्मा अब चल कर ले मिलन, अब चल कर ले मिलन, अब चल कर ले मिलन। तू प्यार का सागर है, तू प्यार का सागर है, तेरी एक बूंद के प्यासे हम, तेरी एक बूंद के प्यासे हम, लौटा जो दिया तूने।
विश्व गुर्दा दिवस के अवसर पर आज रोहतक में इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के सभागार में जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में अंगदान के महत्व के बारे में जागरूक किया गया। इस कार्यक्रम में रोटरी क्लब के अंगदान इंटरनेशनल के संस्थापक लाल गोयल ने मुख्य अतिथि के तौर पर शिरकत की। Inner wheel club of Rohtak का इस कार्यक्रम में सहयोग रहा। इस दौरान गुर्दा दान करने वालों को सम्मानित भी किया गया। इन अंगदान करने वालों ने अंगदान से जुड़े अनुभव भी साझा किए। इस अवसर पर मृत्यु उपरांत अंगदान के लिए भी प्रेरित किया गया। रोटरी क्लब के अंगदान इंटरनेशनल के संस्थापक लाल गोयल ने कार्यक्रम के दौरान बताया कि अंगदान दो तरह का होता है, एक मरने से पहले और दूसरा मरने के बाद।
अलाउड है वो है grand parents, parents, siblings, spouse, children and grand children. ये जो लोग दे सकते हैं। इसके अलावा कोई किसी को और देना चाहता है तो उसके लिए गवर्नमेंट से परमिशन लेनी पड़ती है। वो परमिशन में बहुत बहुत टाइम लगता है। बल्कि last month Delhi high court ने गवर्नमेंट को डायरेक्शन दिया है टू रिकंसीडर कि किस तरह तीन महीने में परमिशन मिले या उसको मना किया जाए। पर अभी वो कार्यान्वित नहीं हुआ है, पर वो होगा, जल्दी होगा। तो ये है दूसरा, ये जो लिविंग दे सकते हैं। और लिविंग में जो।
वरिष्ठ गुर्दा रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अमित मान ने बताया कि गुर्दा प्रत्यारोपण पूरी तरह से सुरक्षित प्रक्रिया है। गुर्दा प्रत्यारोपण का ऑपरेशन तीन से चार घंटे तक चलता है। इसके बाद एक सप्ताह तक मरीज को डॉक्टर की निगरानी में रखा जाता है। बाद में मरीज को घर भेज दिया जाता है। गुर्दा प्रत्यारोपण के कुछ समय बाद व्यक्ति सामान्य तौर पर हर प्रकार के कार्य कर सकता है।
दो उसकी प्रिपरेशन में हमें तीन से चार हफ्ते लगते हैं। उसके एक प्रोसेस है, लीगल प्रोसेस है, फाइल तैयार होती है, गवर्नमेंट के पास जाती है, लेकिन ये ऑपरेशन तीन से चार घंटे चलता है। उसके बाद एक हफ्ते के लिए से दस दिन तक मरीज को अस्पताल में डॉक्टर की ऑब्जर्वेशन में रहना पड़ता है। उसके बाद पेशेंट को हम डिस्चार्ज कर देते हैं ताकि वो घर जाके एक सिचुएशनल एनवायरनमेंट में, कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में दो तीन महीने अपना जीवन जिए और उसके बाद एक नॉर्मल जीवन में उसको भेज दिया जाता है। किडनी ट्रांसप्लांट करने के बाद जो ये है कि हम माँ नहीं बन सकते, बाप नहीं बन सकते, या शादी नहीं कर सकते, या पढ़ नहीं सकते, ऐसा कुछ नहीं है। जिसको किडनी मिल गई है वो वो उसके माँ भी बन सकती है, वो बाप भी बन सकता है, शादी भी कर सकते हैं और कोई भी काम कर सकते हैं।
मोदी सरकार ने राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र से जुड़ा एक अहम फैसला लिया है। पीएम नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में तय किया गया कि राष्ट्रीय राजधानी में मेट्रो के दो नए कॉरिडोर बनाए जाएंगे। दिल्ली मेट्रो के चौथे फेज के प्रोजेक्ट के तहत एक कॉरिडोर लाजपत नगर से साकेत जी ब्लॉक तक तय होगा और दूसरा इंद्रप्रस्थ से इंद्रलोक तक बनाया जाएगा।
दिल्ली वालों के लिए बड़ी खबर है। मोदी सरकार ने दिल्ली में मेट्रो के दो नए कॉरिडोर बनाने को मंजूरी दी है। एक कॉरिडोर लाजपत नगर से साकेत जी ब्लॉक तक का होगा और जबकि दूसरा इंद्रप्रस्थ से इंद्रलोक तक बनाया जाएगा। लाजपत नगर से साकेत जी ब्लॉक तक 8.4 किलोमीटर का मेट्रो कॉरिडोर बनाया जाएगा। इसमें आठ स्टेशन होंगे और ये पूरी एलिवेटेड लाइन होगी, जबकि इंद्रप्रस्थ से इंद्रलोक लाइन 12.4 किलोमीटर लंबी होगी। इसमें करीब 11.4 किलोमीटर लंबा हिस्सा एलिवेटेड होगा और करीब एक किलोमीटर का हिस्सा अंडरग्राउंड होगा। इस पूरे कॉरिडोर में 10 स्टेशन होंगे। इनमें 9 स्टेशन एलिवेटेड होंगे और एक अंडरग्राउंड स्टेशन होगा।
लाजपत नगर से साकेत जी ब्लॉक के लिए 8.4 किलोमीटर लगभग मेट्रो लाइन है। ये इसके आठ स्टेशन होंगे। ये सारी एलिवेटेड मेट्रो लाइन रहेगी। और दूसरी है इंद्रलोक से इंद्रप्रस्थ तक, ये भी 12.377 लगभग 12.4 किलोमीटर मेट्रो लाइन इंद्रलोक से इंद्रप्रस्थ तक बनेगी। इसमें अंडरग्राउंड जो है वो लगभग 11.4 और एलिवेटेड एक किलोमीटर के लगभग बनेगी।
इन दोनों मेट्रो कॉरिडोर को बनाने में।
समाचारों में आज इतना ही। नमस्कार।